नमस्कार दोस्टो टिग्नल पास्ट पोस्ट में अपस्विया स्वागते दोस्ज़ वीडियो में आप सभी को एंड्रॉड फोन में एक सेटिंग रताहूंगा जो आप सभी को पता होना चाहिए अगर आप एंड्रॉड फोन यूज़ करते हो वीडियो को पोरा देखे ता कि आपको सारी बाते समझ में आए और आप Android फोन में उस important setting को कर सको ज़्यादा डेम ना लेते हुए चले दोस्ता हम ये important वीडियो भड़ा पड़ से start करते हैं दोस्तों वीडियो में के बढ़ने से पहला आप सभी से मारा एक चोड़ा सा रेकोईस्ट जरूर से वीडियो को लाइक करते हैं अगर आप चाहते हो हमारा महानत सफल और अरंग लाइस सो प्लीज वीडियो को लाइक करते हैं और जिन्होंने भी देख हमारे यूटूब चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया यहां पर दीजिए नीचे लाल रूंग में सब्सक्राइब बटन है आपको फोन में एक option मिलेगा DNS और DNS को लेके बहुत सारे myths हैं और DNS अपने आप में एक पुरा ब्रह्मान है, बहुत बड़ा subject है और मैं आपको ब्रह्मान के अंदर लेके नहीं जाओंगा मैं आपको देशी language में समझाओंगा DNS क्या है, कैसे काम करता है DNS यूज करने साबको क्या फायदे होने बाले है और कैसे DNS को फोन में यूज करना है सबसे पहरे ये important है DNS क्या है और कैसे काम करता है, ये समझ लीजे DNS आपके data को encrypted करता है For example, अगर आप Amazon से shopping करते हो, online ठीके और वहाँ पर जो भी card details, online transaction करते हो वो आपके और Amazon के बीच होता है कोई third party वहाँ पर interfere नहीं कर पाता है मतलब आपका internet browsing जो भी internet activity है वो completely secure होता है, जो भी website आप open करोगे वो completely secure होता है ठीके? और encrypted होता है और जो second benefit आपको होने वाला देखिए अगर आप Geo SIM यूज कर रहे हो उसका server अगर down होगा, आपका internet slow होगा ऐसे में आप server को change कर सकते हो fast server को use कर सकते हो phone में DNS के मदल से तो ये basically दो फायदे आपको होने वाले आपका internet browsing safe होगा जो भी internet पे data put करोगे वो encrypted होगा, online transaction आपका secure होगा and second most important आपका internet fast हो सकता है तो इसके लिए सबसे पहला आपको phone में settings open करना है settings open करने के बाद यहाँ पर आपको एक option देखने को मिलेगा connection या फिर आपको यहाँ पर other wireless connection के नाम से एक setting देखने को मिलेगा तो यहाँ पर connection के ओपर click कीजिए फिर आपको यहाँ पर एक option लिखने को मिलेगा more connection settings more connection settings के ओपर क्लिक कीजिए और दोसों यहाँ पर दीखे private DNS आपको यह option मिलेगा तो आपको यहाँ पर private DNS के ओपर क्लिक करना है और यह by default off होता है ठीक है तो यहाँ पर दीखे एक option नीचे private DNS provider host name बस यहाँ पर इसे select कीजिए और यहाँ पर आपको लिखना है DNS.google ठीक है आपको यहाँ पर DNS.google यहाँ पर लिखना है और इसे save कर दीजे ठीक है और यहाँ पर यह connect हो जाएगा जैसे कि यहाँ पर देखे यह connect हो चुगा है या फिर Vodafone किसी में भी अगर आपका internet server slow होगा तो ऐसे में आप यह कर सकते हो लेकिन दोस्तों मैं यह नहीं कह सकता दीखे Google भी कभी down होगा server ऐसे में आपको जो आप SIM यूज कर रहे हो वह server को आपको यूज करना चाहिए तो यहाँ पर आपको पॉन में यह option ही नहीं है तो आपको करना क्या है प्लेश्टोर में जाना है ठीक है और आपको एक application search करना है यहाँ पर दीखे यहाँ पर faster and server internet और मुने application link वीडियो के description में दिया है वहाँ से भी application आप डाउनलोड कर सकते हो तो यह application एक DNS application पॉन में यूज कर सक्षा लगा जरू वीडियो के नीचे लाइक कर देना और जितना हो सकते वीडियो के अपने दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए ताकि उनके पास इनफार्मेशन पहुंस के आपका दिन सुबह जेहिंद